आज जो मैं आपको वर्काउट को राने जा रहा हूँ, वो बिल्कुल डिफरेंट वर्काउट है, वर्काउट का नाम है जर्मन वॉल्यूम ट्रेनिंग हम इसे जीवीटी कहते हैं, बहुत कम लोगों ने जीवीटी को करते वे देखा होगा, और अगर उन्होंने करते वे देखा भी होगा, तो वो बिल्कुल ट्रेनर की गाइडलाइन पे ही किया जा रहा होगा, जीवीटी एक अच्छी वेराइटी है, और आप उससे नेर अच्छा करना आता है, जिनको डाइट का पूरा पता है, रेष्ट का पूरा पता है, लिटिल बिट वो सप्लिमेंट भी यूज करते हैं, बोडी में बहुत अच्छा उनका कंट्रोल हो चुका है, और अब उन्हें एक अच्छी वेराइटी चाहिए, तो इस टाइम पर वो जर्मन वॉल्यूम ट्रेनिंग एजिली कर सकते हैं, जर्मन वॉल्यूम ट्रेनिंग करी कैसे जाती है, जर्मन वॉल्यूम ट्रेनिंग का तरीका क्या है, आज मैं आपको अपने एक दोस की जिम ले चल रहा हूँ, यह जिम राजिंदा नगर सेक्टर 3 में है, मैं इसका वॉ एक exercise पकड़ूँगा इसकी like bench press German volume training में सबसे बड़ी बात यह है कि आपको एक exercise करनी है और उसके 10 sets करने है और 10 wrap होने चाहिए आपको एक moderate weight आपको लेना है suppose जैसे सितिच light weight से start करता है और वो 100 kg तक जाता है और 100 kg के दो जो wrap है वो self है उसके German volume training में आप उसको 60% लेंगे है यानि आज जो सितिच यूज़ करेगा वो 60 weight को choose करेगा 10 set करेगा bench press के और 10 wrap होंगे यानि टोटल 100 repetition है बहुत ही अच्छा pump आएगा बहुत ही अलग variety है और आप देखेंगे कि बहुत ही अच्छी physique variation के साथ तयार की जाती है क्योंकि एक time के बाद body को भी variety बहुत जरूरी चाहिए होती है सेम इसी को आप back के साथ भी use कर सकते हैं shoulder, tricep, bicep, leg सारे studentों को German volume training में केवल एक exercise चूज़ करने है 10 set करने है उसके 10 wrap होने चाहिए weight 60% लेंगे जो भी आपका maximum weight है उसका 60% आप निकालेंगे आप इसको करके देखिए आप मुझे comment भी करिएगा बहुत अच्छा pump आएगा तो चलिए जल्दी से चल रहे हैं मैं आज आपको अपनी दोस की जिम ले जा रहा हूँ उसका walk around दिखा रहा हूँ और आज हम करेंगे जर्मन volume training करेंगे लेन डिक करेंगा पूर चलिए है मैं आपको आपको ो झाख अबड़ रहा है और आपको आपको कि है जैं आपको झाल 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 झाल